राजस्थान हाईकोर्ट ने राज्य में दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएँ स्थगित करने से इनकार किया है। जनहित याचिका की सुनवाई में हाईकोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार की गाइडलाइन के अनुसार परीक्षा कराने के निर्देश दिए हैं। मामले की सुनवाई के लिए गठित की गई विशेष अवकाशकालीन खंडपीठ ने यह आदेश दिए हैं। इस मामले की सुनवाई के लिए जस्टिस पंकज भंडारी और जस्टिस एन एस टुड्डा की विशेष खंडपीठ का गठन किया गया था। आपको बता दें कि corona महामारी के बीच मार्च माह में स्थगित की गई परीक्षाएँ गुरुवार से शुरू हो गई हैं। Rajasthan private education and welfare society ने एक जनहित याचिका दायर कर राज्य में बढ़ते corona संक्रमण के बीच हो रही इन परीक्षाओं को स्थगित करने की गुहार लगाई थी। याचिका में कहा गया कि बच्चों में corona के चलते मानसिक स्ट्रेस है, जिससे वे सही ढंग से परीक्षा नहीं दे पाएंगे। राज्य सरकार की ओर से महाधिवक्ता एम एस सिंघवी ने याचिका के जवाब में कहा कि सरकार ने अपने स्तर पर बेहतरीन व्यवस्थाएं की है। सभी जगह corona संक्रमण से सुरक्षा और बचाव के उपाय किए गए हैं। बच्चों ने अपनी तैयारी की है। ऐसे में एक बार फिर शुरू हो चुकी परीक्षा को स्थगित करना बच्चों के हित में नहीं होगा। बहस के बाद खंडपीठ ने याचिका को खारिज करने के आदेश देते हुए कहा कि परीक्षा को लेकर हाईकोर्ट पूर्व में ही निर्देश जारी कर चुका है। एक नई याचिका के जरिए 30 मई के नोटिफिकेशन को चुनौती देना सारहीन है।